Hello friends, welcome back to my YouTube channel Deepak Medicare में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो थंबनेल देखकर तो आप समझ गए होंगे कि वीडियो किस टॉपिक पर है। तो जी हाँ, आज मैं आपको जानकारी दूंगा Anal fissure के बारे में। तो जिस किसी को नहीं मालूम है Anal fissure क्या है, तो मैं बता दूं, जब कभी भी आप सुबह फ्रेश होने जाते हैं, पोटी करने जाते हैं, तो पोटी करने वाले रास्ते पर जो छोटा सा कट लग जाता है उसको हम फिशर बोलते हैं। तो यहाँ पे मैं फ़ोटो डाल दूँगा, आप उसको देख के समझ सकते हैं। उसमें परेशानी क्या होती है, इसमें परेशानी ये होती है जब कभी भी हम फ्रेश होते हैं तो मल उस रास्ते से गुजरता है, यहाँ पे कट चीरा है, तो वहाँ उससे हमें बहुत ज़्यादा पीड़ा होती है, दर्द वगैरह होता है और फ्रेश होने के दो तीन घंटे बाद तक जलन रहती है। किसी किसी की तो परेशानी पूरे दिन तक रहती है और उसमें कभी कभार ब्लड भी निकल आता है, जलन वगैरह रहती है, दर्द रहता है उसमें, तो उसको हम फिशर बोलते हैं नॉर्मल भाषा में। ये आय ये सबकी होती है। और इसका होने का कारण क्या है? इसका होने का कारण है कॉन्स्टिपेशन, यानी कि पेट। ये पेट की वजह से होती है फिशर। जिसका पेट ठीक नहीं रहेगा उसको फिशर नॉर्मल सी आम बात है कि हो जाएगा फिशर। जिसका पेट लंबे समय तक ठीक नहीं रहेगा, बार बार कॉन्स्टिपेशन रहना और डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक ना रहना, तो उसको फिशर होना आम बात है, नॉर्मल बात है। तो ये ज़्यादा कोई बड़ी समस्या नहीं है, इसका इलाज भी है। तो बहुत से लोग उसको piles समझ बैठते हैं, ये piles नहीं है, ये बवासीर नहीं है, ये फिशर है। piles में क्या होता है, गुच्छे से लटकाते हैं लेटरिन वाले रास्ते पर, यहाँ से गुच्छे लटकाते हैं और उसमें बहुत ज़्यादा दर्द भी होता है और उसमें ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होती है piles में। तो piles और फिशर में बहुत ज़्यादा अंतर है। तो बहुत से लोग उसको piles समझ बैठते हैं बवासीर, ये बवासीर नहीं है, ये, ये होता है फिशर। इसमें कट लग जाता है तो इसको फिशर बोलते हैं हम, ठीक है। तो इसका होने का कारण यही है कि पेट में डाइजेस्टिव सिस्टम हमारा ठीक नहीं रहता है, पेट का कॉन्स्टिपेशन हमेशा रहती है, तो इस वजह से भी फिशर रहता है। अब आप ये समझ लें कि जैसे गाड़ी का, गाड़ी है, गाड़ी का अगर इंजन ठीक नहीं रहेगा तो गाड़ी क्या काम करेगी। इसी तरीके से हमारा पेट है, जो हमारे शरीर का इंजन है वो पेट है। अगर पेट ठीक नहीं रहेगा तो फिर बॉडी क्या अच्छे से मूव करेगी। तो पेट की वजह से बहुत सी सारी समस्या होती है, जैसे पेट की वजह से कभी कभार किसी को चक्कर भी आने लग जाते हैं। अगर हमारा पेट ठीक नहीं है तो वो बॉडी ठीक नहीं रहेगी। और जंक फूड वगैरह तला भुना बाहर का उल्टा सीधा खाते रहना, घर का खाना सादा खाना नहीं खाना, तो और पेट की समस्या को इग्नोर करते रहना लंबे समय तक, तो जिस वजह से कॉन्स्टिपेशन रहता है, डाइजेस्टिव सिस्टम हमारा ठीक नहीं रहता है, तो किसी किसी के फिशर हो जाता है। पोटी करने में बहुत ज़्यादा जोड़ लगती है, ताकत लगती है, मल बहुत ज़्यादा टाइट आता है, जिससे वहाँ पे कट सा लग जाता है, चीरा। तो जब जब मल उस कट वाले रास्ते से निकलेगा तो उसको वो छेड़ेगा, छेड़ेगा तो जाहिर सी बात है दर्द भी होगा, जलन भी होगी और कभी कभार ब्लड भी निकल आता है उसमें से। तो फिशर दो तरीके का होता है, एक्यूट और क्रॉनिक। अब आप ये समझ लो एक्यूट और क्रॉनिक क्या चीज़ है।
एक्यूट का मतलब होता है अगर आपको फिशर नया नया बना है, जैसे कि आपको समस्या पाँच दिन, दो दिन या एक हफ्ता हो गया या दस दिन पंद्रह दिन हुए हैं, तो वो एक्यूट कंडीशन में आ गया। अगर वो फिशर आपको समस्या महीने हो गया है या चालीस पचास दिन हो गए हैं या उससे ऊपर हो गया तो वो क्रॉनिक कंडीशन में आ गया। अगर महीने से ऊपर, तीस दिन से ऊपर यानी कि हो गया तो वो क्रॉनिक कंडीशन में होता है फिशर। अगर बीस से पंद्रह बीस दिन का अंतर है तो वो एक्यूट कंडीशन में आ जाता है फिशर। आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको परेशानी कब से हो रही है। अगर आपको परेशानी लंबे समय से हो रही है तो वो क्रॉनिक कंडीशन है। अगर हाल फिलहाल में शुरू हुई है, दस पंद्रह दिन ही हुए हैं, तो वो एक्यूट कंडीशन है। क्रॉनिक कंडीशन थोड़ी ना ज़्यादा हैवी पड़ जाती है, उसको ठीक होने में उतना ही ज़्यादा समय लगता है। एक्यूट कंडीशन जल्दी ठीक हो जाती है। तो इसमें सबसे पहले तो आपको करना यह है कि पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है, क्योंकि पेट को आपको रिलैक्स रखना है। ठीक है, पानी जितना पी सकें उतना ज़्यादा फ़ायदा है। पानी तो हमें हमेशा ज़्यादा पीना ही चाहिए। और जंक फूड वगैरह अवॉइड करना है आपको। जंक फूड वगैरह आपको बिल्कुल नहीं खाना है कुछ भी, बाहर का तला भुना, सादा भोजन खाना और ज़्यादा मिर्च मसाले वाला खाना नहीं खाना है, ये आप बात ध्यान रखें। ज़्यादा मिर्च मसाले वाला खाना नहीं खाना है और बाहर का टिक्की समोसा मोमोज ये सब बिल्कुल अवॉइड कर दो, ये सब कुछ नहीं खाना है आपको, सिर्फ नॉर्मल खाना। और आप हल्का सा फल फ्रूट ले सकते हैं, जैसे कि पपीता वगैरह खा सकते हैं आप, ये पेट के लिए ठीक रहता है। तो फिशर जिसको होता है वही जानता है कि इसमें क्या परेशानी, क्या समस्या हो रही है। तो चलिए अब हम बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में। तो आपको एक ऑइंटमेंट ले लेना है, वो मार्केट में आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा, डेल्टी गैसिक ऑइंटमेंट। ठीक है, मैं साथ में जो भी दवाई बताऊंगा हर एक दवाई की यहाँ पे फ़ोटो भी डाल लूँगा, जिससे आपको लेने में कोई समस्या ना हो। तो आपको एक ऑइंटमेंट ले लेना है, डेल्टी गैसिक ऑइंटमेंट। तो ये ऑइंटमेंट आपको दिन में दो बार लगाना है, सुबह शाम। किस जगह लगाना है, यहाँ पे आप पोटी करते हैं उस, उस जगह पर सुबह शाम लगाना, उस रास्ते पर, यहाँ पे कट है। इससे होगा क्या, इससे होगा ये कि जो पोटी, जो आप सुबह सुबह फ्रेश होते हैं या मल वगैरह निकलता है, वो रास्ता बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है, तो ये उसको रिलैक्स कर देता है बिल्कुल, जिससे मल आपका आसानी से निकले, उस जगह को बिल्कुल सॉफ्ट कर देता है, जिससे पोटी करने फ्रेश होने में ज़्यादा समस्या ना हो, ज़्यादा आपको ताकत ना लगानी पड़े, जोर ना लगाना पड़े, और जिससे हम फ्रेश आसानी से हो सकें रिलैक्स तरीके से, जिससे फ्रेश होने में हमें कोई ज़्यादा समस्या ना हो। तो आपको डेल्टी गैसिक ऑइंटमेंट लेना है, आपको दिन में दो बार लगाना है, सुबह शाम। ठीक है। और हमारी अगली दवाई है क्लेवम छः सौ पच्चीस, ये एक एंटीबायोटिक टैबलेट है, ये भी आपको आसानी से मिल जाएगी। इस दवाई को भी आप दिन में दो बार लें, सुबह शाम, खाना खाने के बाद ही लें, ये पानी के साथ सुबह शाम लेनी है।
और ये उस जगह को ठीक करेगा जो जहाँ पे घाव बना हुआ है और आपके जलन वगैरह रहती है, उस जगह को ठीक करेगा ये, उस जगह को ठीक करने का काम करेगी ये। और अगली दवाई है फ्लेक्सोन। फ्लेक्सोन टैबलेट आपको लेनी है दिन में सुबह शाम, ये भी आप ले सकते हैं। इसका काम क्या है, दर्द को कम करना। बहुत से लोगों के दर्द वगैरह होता है तो उसको दर्द को ठीक करेगी ये फ्लेक्सोन टैबलेट। और आपको अगली दवाई ले लेनी है, एक डी एस आर ले लो, पेन डी एस आर ले सकते हो आप। ये कैप्सूल आपको सुबह खाली पेट लेना है पानी के साथ, सुबह खाली पेट ले लो पानी के साथ। और अगर आपको पेट की डाइजेशन मतलब वो कॉन्स्टिपेशन समस्या ज़्यादा रहती है, ज़्यादा गैस बनती है, तो आप इसका सेवन शाम को भी कर सकते हैं। खाना खाने से एक घंटे पहले आप इसको ले लें शाम को। वैसे तो इसका सुबह ही सेवन करें उतना सफिशिएंट रहेगा, काफ़ी रहेगा, लेकिन समस्या ज़्यादा है, गैस वगैरह ज़्यादा बनती है, तो आप इसका शाम को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। खाना खाने से एक घंटा पहले आप इसको ले लें पानी के साथ, और सुबह भी खाली पेट ही लें इसको। अगला है लूज, लूज लोशन आप ले सकते हैं, सिरप। ये सिरप आपको रात में पीना है, दस से पंद्रह एम एल आप ले लें। तो इससे क्या होगा, जो हमारे पेट में जो मल जो टाइट निकलता है उसको सॉफ्ट करेगा ये। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो मतलब जिन जिनके फिसर हो जाता है वो डर की वजह से फ्रेश होने ही नहीं जाते हैं एक एक दो दो दिन तक, जिससे बहुत ज़्यादा समस्या और ज़्यादा उत्पीड़न होती है। तो ऐसा ना करें, आप फ्रेश टाइम टू टाइम होएँ, टाइम टू टाइम आप फ्रेश होने जाएँ। उसके लिए आप ये looz syrup लें। looz syrup आप दिन में दो बार भी ले सकते हैं, वरना अन्यथा आप उसका रात में इस्तेमाल करें सोने से पहले, तो ये आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। सुबह सुबह आप अच्छे से फ्रेश होंगे। एक काम और करना है, एक बीटाडीन पोविडीन आता है, बीटाडीन का पोविडीन, ये फ़ोटो मैं डाल दूँगा, आप इसे देख करके मेडिकल वाले से ले सकते हैं। तो इसको करना ये है कि आपको गर्म पानी करना है। गर्म पानी कितना, जितने गर्म पानी से आप नहा सकें उतना गर्म पानी करना है। और उस, और उस पानी को एक टब में करके इस लोशन को उसमें डालना है एक ढक्कन, और आपको बैठना है उस टब में, यानी कि सिकाई करनी है उस जगह को, आपको सिकाई करनी है टब में बैठ करके, ये गर्म पानी करके उसमें लोशन डाल लेना आप, ये वाला पोविडीन वाला, जिससे आपका जल्दी फिसर ठीक हो जाएगा इस, इस चीज़ से। और हो सके तो आप इसका दिन में दो बार इस्तेमाल करें, सुबह शाम। अगर दो बार नहीं कर सकते हो तो एक बार तो ज़रूर करें, ये बहुत ही आवश्यक है, बहुत ही जल्दी ठीक करेगा आपका फिसर। और चाहे जिस किसी के piles भी हो तो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। piles में भी बहुत अच्छा रिजल्ट देता है ये, piles और फिसर में तो मतलब रामबाण है ये, मान लो आप गर्म पानी से सिकाई करना है इसका। piles की वीडियो मैं फिर बनाऊंगा और उसमें मैं ट्रीटमेंट उसका अलग है वो मैं सब बताऊंगा, पहले आप ये फिसर का समझ लें।
और इसमें काम ये करना है आपको कि ज़्यादा टाइट कपड़े नहीं पहनने हैं, जीन्स वगैरह की पैंट नहीं पहननी, जिससे पेट वगैरह हमेशा दबा रहता है, जिससे समस्या और ज़्यादा रहती है। और ज़्यादा आपको मिर्च मसाले वाला खाना नहीं खाना है, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है, ठीक है। और फ्रेश टाइम टू टाइम होना और ये सब दवाइयाँ लगानी है, खानी है, ठीक है, जिससे आपका दर्द वगैरह, जलन वगैरह जो कुछ भी हो सबको धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। इसको ठीक होने में भी समय लगेगा, लेकिन सब ठीक हो जाएगा। और जिस किसी की क्रॉनिक कंडीशन है और तो वो अपना डॉक्टर को जा कर के दिखाए। और बहुत से लोग क्या करते हैं कि छोटे मोटे जो बाबा हैं सड़क किनारे बैठे रहते हैं, हकीम वगैरह इनसे दवाइयाँ ले लेते हैं और खाते रहते हैं, ठीक हो जाता है बंद हो जाता है, ठीक हो जाता है बंद होता है। ऐसा नहीं है, ये कोई परमानेंट इलाज नहीं है। इसके लिए आपको ये एलोपैथिक ट्रीटमेंट चलवाना पड़ेगा और जिससे आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ठीक है। इसको भी ठीक होने में समय लगेगा। बहुत से लोग दो तीन दिन उन्होंने दवाइयाँ खाई, आराम मिल गया, ठीक हो गया, बाद में कहते हैं कि हमारा बिल्कुल ठीक तो हुआ ही नहीं, फिर से हो गया। इसके लिए परमानेंट इलाज चलाना पड़ता है। आप कम से कम ये दवाइयाँ पाँच से छः दिन खा के देंगे, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। आराम तो आपको इसमें एक दिन में मालूम पड़ जाएगा कितना आराम मिल रहा है। तो आप इन दवाइयों का सेवन करें। ख़ास तौर पर ये बात याद रखें, जंक फूड बिल्कुल ना खाएं और पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं। आपको ये करना है और कुछ नहीं करना है, बिल्कुल आपका ठीक हो जाएगा। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। और आपको किस किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए आप कमेंट बॉक्स में मुझे वो भी बताएं, मैं इस टॉपिक पे वीडियो जरूर बनाऊंगा। Thank you so much.